नमस्कार में भाकिश्री, बिस्यन दियुस के बिस्नेस समाचार भी अब सभी का स्वाकत है, खबरों के और बढ़ने से पहले आए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर केंडर सरका ने सारवजरिक शित्र के बैंकों की आर्तिक सिहत को सुधानी के लिए ठोस कतम उटा है, इसके तहट सरका ने चार सरकारी बैंकों में 24,500 करोड रुपे की पुंची डाली है, यह पुंची मुख्य रुप से उन बैंकों की वित्ति हालत में सुधार के लिए उपलब्द कराए गई है, जो रिजर्वा बैंक आप इंडिया के तदकाल सुधारात्मक कारिपाई रूप रेका की तहत है, इनमें इंडियन ओवर स बैंकों को शुल्ख समेत कई तरह की पापन दिया है, केंडर की ओर से उपलब्द कराए गई कुल राश्टी में से 11,500 करोड रुपे तीन बैंकों को जबकी बाकी 3,000 करोड रुपे बैंक आप इंडिया को उपलब्द कराए गई है, सरकार की अधिसुचना की अनुसार सें प्रवार को घर लुवायता बाजार में सोनी और चांदी की चमक पड़ गई, जिससे सोना 45,116 रुपे प्रती 10 ग्राम और चांदी 36,980 रुपे प्रती किलो ग्राम बोलाग्या एमसेक्स वायता बाजार में सोना 208 रुपे यानि 0.40 प्रती चत को चल कर 45,116 रुपे प्रती 10 ग्राम पर रहा, तथा सोना मिनी पी 202 रुपे मदबूत होकर 44,930 रुपे प्रती 10 ग्राम पोलाग्या इस दोरान चांदी 95 रुपे यानि 0.41 प्रती चत चड़कर 44,009 रुपे प्रती किलो ग्राम की भावबे की चांदी बिडी 25 रुपे महंकी होकर 44,247 रुपे प्रती किलो ग्राम पोली के अंतराश्टी बाजार में 16 हासित 6,42 प्रती चत पढ़कर 174,21 प्रती और प्रती पर पहुँच किया बिरो रिकोर्ट BCN News मार्श में कोरुना संक्रमन के बड़ते मामलो की बीच GST कलेक्शन नए रिकॉर्ड उचाई पर पहुँच किया है इस महरे 1,23,902 करोड रुपए का GST संग्र हुआ जो की पिछले साल की समान आउधी के मुकाबले 27 फिस दिया दिखे इससे पहले बीती जनवरी में 1.19 लाग करोड रुपए के संग्र का रिकॉर्ड बना था वित्तमत्राले के ओर से जारी आकरोड की मुताबिक GST देविन्यू पिछले 6 मेनों से लगातार 1,00,000 करोड रुपए से अधिका है इस अवधी में तेजी से बृत्री के रुजानों से कोरोना महामारी के पाथ 38,902 करोड में कुल GST में सेंटरल GST के 22,983 करोड रुपए स्टेट GST के 29,329 करोड रुपए और इंटीग्रेट GST के 22,842 करोड रुपए शामिल है GST कलेक्शन में देश में महाराश्ट श्रेश पर बना पाए राज़े में 17,038.59 करोड रुपए का GST कलेक्शन रुपा है या प्रिछली साल मार्च की आपरे 15,002.11 करोड रुपए से 14 प्रतिशत अधिक है विरो रिपोर्ट BCN New कोरोना काल में वित्य संकट से जूच रही भारत की मत्यम सरकी कमपनियों को बिते फरवरी महिने में बड़ी रहात मिली है इस महिने मत्यम आकार की कमपनियों को बैंकों से 1.3 लाग करोड रुपए का कर्ज बिला जो कि एक साल पहले इसी महिने की तुल्ना में एक किस पिस दिया दिक है इनमें Indian Overseas Bank, Central Bank of India और यूकू बैंक शामिल है RBI के सुधारात्मा कारी पाई रूप रेका की तहर सरकारी बैंकों पर कर्ज देनी प्रवंदर शती पुर्दी और नितेशकों को शुल्ख समेथ कई तरह की पापन प्या है केंडर की ओर से उपलब्द कराई गई कुल राश्टी में से 11,500 करोड रुपे तीन बैंकों को जबकी बाकी 3,000 करोड रुपे बैंक अप इंडिया को उपलब्द कराई गई है सरकार की अधित सुचना की अनुसार सेंटरल बैंक अप इंडिया की माली हालत सुधाने के लिए 4,800 करोड रुपे उपलब्द कराई गई है विश्वभर में सेमी कंड़क्टर की किलत है सेमी कंड़क्टर की सप्लाई नी उध्यों की रप्तार को भी धीमा कर दिया है बारती सरकार इसे एक बड़े मौकी के रुप में देख रही है सरकार देश को सेमी कंड़क्टर का बड़ा निर्या तक बनानी को योजना पर काम करी है भारत को चीन के पाग दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मुबाइल को निर्माता बनने में मदद की है सरकार के एक वरिष्ट अधिकारी में बताया कि सरकार चीट फेपरिकेशन यूनिट स्ताफित करने के लिए प्रतिक कमपनी को एक अड़ डॉनों से भी जादा नगत दीर है खबर समापत करने से पहले आए डालते एक नचर आज की सुर्खियों पर जेस्टी कलेक्शन का रिकॉड टूटा मार्श में आए एक दशम लोग तेस लाव करोड उपे इससे पहले जन्वरी में बना था एक दशम लोग उन्दीस लाव करोड का रिकॉड और देश में बनेंगे सेमी कंडक्टर कंपनियों को 7300 करोड नकर देनी की तयारी बिस्निस समाचार में फिला लिता ही ऐसे अंडरे खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहे बेसे अंद्यूज नमस्कार